नमस्कार दोस्तों इस विडियो में हम डिस्कस करेंगे कि कॉरिमिनिक एलेस सिरप का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है। कॉरिमिनिक एलेस सिरप बलगम को पतला करती है और फेफडों में जमा बलगम को बाहर निकालने में मदद करती है और खांसी को ठीक करती है। इसके अलावा अस्थमा, ब्रॉंकाइटिस और सियोपीडी से पीडित व्यक्तियों को भी डॉक्टर कॉरिमिनिक एलेस सिरप को लेने की सला दे सकते हैं। कॉरिमिनिक एलेस सिरप वायुमारक की मांस्पेशियों को रिलाक्स करके और फेफडों के सांस लेने के रास्ते को चोड़ा करती है। कॉरिमिनिक एलेस सिरप की वज़ा से कुछ साइड एफेक्ट्स हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे की कॉरिमिनिक एलेस सिरप को कैसे लेना रेकेमेंड़ होता है। आम तोर पर दो साल से लेकर छे साल तक के बच्चों को डॉक्टर 2.5 मिलिलीटर कॉरिमिनिक एलेस सिरप को दिन में दो बार लेने की सला देते हैं। और 12 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को डॉक्टर 10 मिलिलीटर कॉरिमिनिक एलेस सिरप को दिन में दो बार लेने की सला देते हैं। कुरिमिनिक एलेस सिरप की डोज, उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको कुरिमिनिक एलेस सिरप को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिसकस करेंगे कि कुरिमिनिक एलेस सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। दो साल से कम उम्र के बच्चों को कुरिमिनिक एलेस सिरप को डौक्टर की सलाह के बिना नहीं देना चाहिए। ताकि फेफ़ों में जमा बलगम पतला होकर आसानी से बाहर निकल सके। और इसके अलावा आपको बर्फ व ज्यादा ठंडे पानी का सेवन नहीं करना चाहिए। लगातार ज्यादा लंबे समय तक कॉरिमिनिक एलेस सिरप को लेना रेकिमेंडेड नहीं होता है। अगर आपको कॉरिमिनिक एलेस सिरप को लेते हुए एक सब्ता से भी अधिक का समय हो चुका है और आपकी खांसी अभी तक ठीक नहीं हुई है। तो आपको डॉक्टर से दोबारा परामर्श लेना चाहिए। ताकि आपका डॉक्टर खांसी होने के कारण का पता करने के लिए दोबारा से जांच करवा सके। वैसे ज्यादातर व्यक्तियों में कुरिमिने केले सिरप को लेने के बाद ज्यादा नीन नहीं आती है, लेकिन यदि किसी व्यक्ति को कुरिमिने केले सिरप को लेने के बाद नीन अधिक आती है या चक कराते हैं, तो ऐसे व्यक्तियों को ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए, जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्क्ता की आवशक्ता होती है. कौरिमिने केले सिरप के साथ शराब का सेवन करने की वज़े से साइड इफेक्स होने का जोखिम अधिक हो जाता है और नींद आने की समस्या बहुत ज्यादा गंभीर हो सकती है Blood pressure बहुत ज्यादा होने पर और कोई दिल से संबंधित बीमारी होने पर Coruminic L.S. syrup को बहुत ही सावधानी से दिया जाता है इसलिए इन conditions में डॉक्टर की सलाह के बिना Coruminic L.S. syrup को नहीं लेना चाहिए ज्यादा तर डॉक्टर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Coruminic L.S. syrup को नहीं लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Coruminic L.S. syrup को नहीं लेना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Coruminic L.S. syrup से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं